हर राज स्वागराद नश्कों को स्वागत सामर्ण जी शादी के बाद क्या पुर्ष के वीर अवरत को मोटी बनाएगी हम देखते हैं कई अवरत शादी के पहले वो स्लिम होते हैं स्मार्ट होते हैं लेकिन शादी के बाद मोटी हो जाती है क्यों यह तो मिलियन डालर कुस्चन है कई लोगों को स्लिम वाली अवरत शादी के मोटी चोटी मोटी वाटी किस कुछ लोग समझते हैं पुर्ष के वीरी से वो मोटी बन जाती है अईसा समझते हैं वीरी में बहुत बल होता है उस बहुत स्थिंगी मिटीर है बहुता समझते हैं उस वीरी से बलवर्थक वीरी से वो लेडी मोटी बन जाती है लेकिन एक सैंट्विक प्रेक्टर समझ रहा है वीरी कोई कुछ भी बलवर्थक नहीं है उसे कोई इसी किसी प्रकार ठाकत नहीं होता लगिने कोई से कोई वाइटल आपके कुछ भी वाइटल पदाद नहीं होता है कुछ भी नहीं होता है कुछ नहीं वीरी क्या होता है वीरी कोई क्या होता है वीरी कोई कोई बलवर्थक पदाद नहीं होता कुछ भी बलवान वीरी वाला वीरी वाला बलवान नहीं है कई लोग बीरी वान होते हैं बहुत खूब बीरी होता है लेकिन बलवाण है कम जोट दिखते हैं बीर बीर कोई भी बरबर्थक नहीं है उससे थाकत नहीं आएगा बीर अंदर रहने पूर फिर भी थाकत वाल नहीं बनेगा इसरह ने सेक्स में भाग लेने से वीर गिनने से योनी में वीर गिनने से वो अवरत कभी भी थाकत वाली नहीं बनेगी उस मोटी बनने के ले वीर का कोई भी तालुक नहीं है कुछ भी नहीं है वीर से कोई वीर गिनने से योनी मार में गिनने से कोई भी किसी भी एवरत मोटी नहीं बनेगी वो पहले समझाए जब शादी हो जाती है करो हुए हस्बंड के साथ बैट कर बार बार कुछ एंपकुछ खाते हैं कुछ नहीं करते हैं romantic talks से काते हैं romantic feelings से काते हैं बिल बया बागल में बाइट कर का काती हैं कुप काती हैं खूब काने के वज़े से बोटी बंजीत हैं लेकिन वीरी के वची से नहीं मोटी बनना केवल खाने से ही होती है लेकिन बीर से नहीं इसलिए जो कोई भी शादे के पाले जो अवरत बहुत स्लिम होती है वो स्लिमनेस को रखने के लिए शादे के बाद भी वो कम खाना हर रोज कुछ अक्सेसरिज करना करने से वो तो वो ऐसा ही स्लिम रहेगी लेकिन कालेती हैं कईया आवरत कालेती हैं खालेने काने को ज़े से मोटी बते लेकिन एक गलत धाना है वीर पुरिश के वीर से आवरत मोटी बन जाएगी ये गलत धाना है उसमें कोई सच नहीं है और एक अन्ष से फिर मिलेंगे तब तब बेजा लोगा नामस्कार।